film इंडस्ट्री के एक बड़े Director पर उन्हीं की film के एक्ट्रेस ने Rape का आरोप लगाया है। ये Director 2019 में उस वक्त सुर्खियों में आए थे जब इनकी film का एक सीन काफी वायरल हुआ था। आपको याद हो तो प्रिया प्रकाश वरियर का आंख मारने वाला जो सीन वायरल हुआ था वो इसी Director की film का सीन था। ये Director और कोई नहीं बल्कि मलयाली फिल्मों के बड़े Director ओमर लुलु है और ओमर लुलु ने ही ओडू अदार film बनाई थी जिसका वो सीन था। इसी Director पर अब एक दूसरी एक्ट्रेस ने Rape का आरोप लगाया है, इसके खिलाफ एफआईआर दर्ज की है और मामला कोर्ट तक पहुंचा है। इधर Director ने Rape के सारे आरोपों को नकारते हुए कहा है कि जिस एक्ट्रेस ने ये काम किया है वो उनकी एक पुरानी फ्रेंड है। दोनों ने साथ में अच्छा टाइम बिताया, लेकिन जब इश्यूज हुए तो फिर एक्ट्रेस ने ओमर को फंसाने के लिए ये सब काम किया है। ओमर का कहना है कि अभी-अभी मैंने अपनी एक नई film की शुरुआत की है और उसी में प्रॉब्लम लाने के लिए, उस पर कंट्रोवर्सी करने के लिए ये एक्ट्रेस ये हरकतें कर रही है। मेरी पिछले छह महीने से इससे बात भी नहीं हुई है और आज अचानक से ये इस तरह का केस कर देती है, ये काफ़ी शॉकिंग है। अब कौन सच बोल रहा है कौन झूठ, इसका पता तो कोर्ट ही लगाएगा, लेकिन फिलहाल ये Director बड़े हैं, मलयाली फिल्मों में बड़ा नाम है और उन पर इस तरह का आरोप लगना उनके इमेज के लिए बहुत खराब है।